सो हे गाइस, स्वागत आपका एक बार फिर से आप ही के यूट्यूब चैनल में। और आज के इस वीडियो में बात करेंगे भाई रतन इंडिया पावर को लेकर, जिसे rtn power के नाम से भी जानते हो। तो रतन इंडिया पावर को लेकर एक सुबह सुबह खबर आते हुए नजर आई है, उस खबर के ऊपर चर्चा करेंगे भाई आखिरकार न्यूज़ क्या है और उसका असर स्टॉक के ऊपर कैसा हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देखोगे डेप्ट के रिगार्डिंग खबर आई है। अभी स्टॉक वैसे तो आपको आज फिर जो है अभी लोअर सर्किट में लॉक होते हुए नजर आ रहा है, बट यहाँ से स्टॉक जो है अभी थोड़ा बहुत अप डाउन कर रहा है। ठीक है, इसमें कोई दो राय नहीं है, स्टॉक कभी थोड़ा बहुत अप आ जाता है तो कभी डाउन, कभी अप, कभी डाउन। तो यहाँ पर जो ये आखिरकार करेक्शन है, इसके पीछे के जो रीजंस है वो तो आपके क्लियर हुए होंगे भी आखिरकार स्टॉक में क्यों ये जो गिरावट है वो बनी हुई है। ठीक है, मैंने पहले भी इसके ऊपर जो वीडियो बनाया है और वहाँ पर भी आपको बताया है कि भी क्यों करेक्शन हुई है। और इससे ठीक दो दिन पहले भी फ्राइडे को भी मैंने वीडियो डाला और फ्राइडे से पहले भी जब स्टॉक नॉन स्टॉप भाग रहा था कि भी यहाँ से स्टॉक में जो है अभी करेक्शन के संकेत बढ़ रहे हैं तो वो आ सकती है। अगर फिर से रैली बनेगी तो वो क्यों बन सकती है, कोई खबर वगैरह आई या फिर जो है अभी फिर से बायर एक्टिव हो, क्योंकि यहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग है या फिर जो है बड़ा गेम भी चल रहा था। ठीक है, किसी न्यूज़ की वजह से स्टॉक में रैली नहीं बनी थी, पीछे रिजल्ट्स भी ख़राब आए थे, फिर भी स्टॉक भागे जा रहा था। तो कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो चीज़ें हैं जिसकी वजह से स्टॉक में रैली बनी है, तो वो वहाँ पर बड़े प्लेयर थे। अभी के टाइम चलिए भी देख लेते हैं आखिरकार न्यूज़ क्या है। वैसे वॉल्यूम तो भाई ज़बरदस्त लग रही है, बाईस करोड़ सत्ताईस लाख के करीब, और जो एलसी लिमिट है वहाँ से जो शेयर है वो खरीदे भी जा रहे हैं। नौ पैंसठ के भाव में शेयर आया हुआ है। तो चलिए आपको दिखाते हैं भी आखिरकार सुबह सुबह जो न्यूज़ आई है वो क्या है और उसका असर स्टॉक के ऊपर कैसा हमें देखने को मिल सकता है। तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी रतन इंडिया पावर ने 21 नवंबर को आज के दिन एक नोटिस पब्लिश किया है और इस नोटिस के अंदर हमें क्या देखने को मिला, intimation regarding pre payment of loan. तो प्री पेमेंट को रिगार्डिंग आप लोग देखो जो लोन की प्री पेमेंट्स है उसको लेकर जो है अभी कंपनी की तरफ से नोटिस आया है। ठीक है, तो यहाँ पर आप लोग देखोगे भी कंपनी की तरफ से जो है अभी कोटक बैंक से लगभग 1125 करोड़ का जो है अभी लोन लिया गया था। ठीक है, और ये जो लोन है वो कैसा है, ये आपको जो है अभी सिक्योर्ड लोन देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो 1125 करोड़ के आसपास लिया था और इसी लोन को लेकर आप लोगों देखो भी अपडेट आते हुए नजर आई है कि कंपनी ने जो ना अभी आप लोग देखोगे 179 प्रीपेमेंट्स एंड शेड्यूल रीपेमेंट्स का बनाया है जो कि 85 करोड़ का है। इन सब के चलते जो आउटस्टैंडिंग डेप्ट रहता है अभी के टाइम वह भी 861 करोड़। तो कंपनी ने 861 करोड़ रुपए के जो डेप्ट है वो छोड़े हैं 1125 करोड़ से। बहुत अच्छी बात है, अभी कंपनी धीरे धीरे अपना जो डेप्ट है वो यहाँ पर क्लियर करते हुए नजर आ रही है। ठीक है, तो ऐसे में देखो कंपनी के ऊपर डेप्ट अभी भी बहुत ज़्यादा हाई है। मैंने आपको क्या बताया, कहीं से अगर डेप्ट चुका रही है ना तो कहीं से कंपनी को कर्जा उठाना पड़ रहा है। ये सबसे बड़ा पॉइंट था। हम देखो शॉर्ट टर्म डेप्ट है या फिर लॉन्ग टर्म डेप्ट है। लॉन्ग टर्म में आपको हज़ार करोड़ के आसपास जो है अभी डेप्ट कम होते हुए नजर आया था क्वार्टर वन के दौरान, लेकिन वही डेप्ट शॉर्ट टर्म में हमें इंक्रीज होते हुए नजर आया था। तो वो ये कारण है, यहाँ से कंपनी ने डेप्ट लिया, ठीक है, लोन लिया और लोन लेकर जो है अभी वहाँ पर चुका दिया।
तो बात तो वही है, एक हाथ से लिया और दूसरे हाथ से दिया, तो बात तो वही है ना। तो इसी वजह से आप लोग देखोगे ये जो है अभी स्टॉक बहुत ज़्यादा हमें नज़रों में चढ़ा हुआ है। और आगे भी मैंने आपको बताया था भी, अगर ये कंपनी अपना डेप्ट क्लियर करती है या फिर आगे के इनके प्लान पता चलते हैं ना, उसके बाद ही सोचेंगे भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म के बारे में। अगर शॉर्ट टर्म में छोटे मोटे मौके आपको मिलते हैं तो वो आप लोग जो है अभी कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पर जब स्टॉक इस प्रकार से रैली दिखाए ना तो वहाँ पर बड़ा गेम भी होता है, ट्रैप भी हो जाता है। तो ट्रैप यहाँ पर पब्लिक हुई है, दो दिन से लगातार एलसी लग रही है स्टॉक में, कल भी एलसी लगा था, अप जाने के बाद आप लोगों ने स्टॉक टूटा, नुकसान पब्लिक को बहुत हुआ जिन्होंने अप जाने के बाद स्टॉक को खरीदा और फिर एलसी में गया सीधा, फिर उसके बाद आज फिर एलसी है, तो ऐसे में नुकसान तो होता है, ठीक है। तो देखते हैं भाई अगर इसका अच्छा असर रहा तो स्टॉक में फिर से जो है अभी यहाँ से रिवर्सल आ सकता है, लेकिन बाय होल्ड सेल मेरी तरफ से ऐसी कोई राय नहीं है। जो खबरें आई वो मैंने आपके साथ साझा की है। Thank you for watching the video.